हाय गाइस, क्या आप whatsapp यूज़ करते हैं? तो आपका जवाब होगा ऑब्वियसली यस। तो आज के इस वीडियो में मैं whatsapp के टेन ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको दिखाऊंगा जिसे जानना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या पता ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स है ये फ्यूचर में आपके काम आए। तो चलिए बिना देरी के बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ पहला ट्रिक है, मैं जानता हूँ आप रोज़ सुबह उठ के अपना whatsapp चेक करते हो, कोई भी मैसेज नहीं आता फिर भी आप चेक करते हो। तो whatsapp वालों ने आपकी सुन ली। अपना whatsapp ओपन करो, यहाँ क्लिक करो, यहाँ सर्च करो यू, यहाँ आपका नंबर शो करेगा, इस पर क्लिक करो और यहाँ मैसेज आप लिखो हाई, यहाँ आप रिप्लाई करो हेलो। तो फ्रेंड्स, ये whatsapp का नया फीचर है जिसमें आप खुद को ही मैसेज कर सकते हो। ये whatsapp का नया फीचर है जिसमें आप ये whatsapp का नया फीचर है जिसमें आप अपने कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स सेव करके रखना हो या फिर फाइल फ़ोटोज़ वीडियो सेव करके रखना हो तो इस ट्रिक्स को आप यूज़ कर सकते हैं, इस फीचर को आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपके लिए यूज़फुल हो सकती है। नंबर टू, यहाँ आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करो, इसके बाद सेटिंग्स पे क्लिक करो, यहाँ आप स्टोरेज एंड डाटा पे क्लिक करो, इसके बाद यहाँ व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा पे क्लिक करो और यहाँ से इन चारों को अनटिक करो और यहाँ से इन चारों को अनटिक करो और यहाँ ओके करो। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, अगर कोई भी आपको फ़ोटो या फिर वीडियो भेजता है तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होगा, आप खुद से उसे डाउनलोड करेंगे। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन का जो डाटा है वो सेव होगा। डाटा सेव होगा मतलब पैसा सेव होगा। नंबर थ्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप whatsapp पे चैटिंग कर रहे हो और आप अपने आप को ऑनलाइन नहीं दिखाना चाहते हो, मतलब अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, फैमिली मेम्बर्स और गर्लफ्रेंड को भी, तो इस सेटिंग को कर लो, किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन हो। यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करो, इसके बाद सेटिंग्स पे क्लिक करो, इसके बाद यहाँ प्राइवेसी पे क्लिक करो, इसके बाद लास्ट सीन एंड ऑनलाइन इस पे क्लिक करो और यहाँ आप नोबडी पे क्लिक करो और who can see when I am online इस पे आप सेम एज लास्ट सीन पे क्लिक करो। ख़त्म। अभी आप किसी से भी चैटिंग करो, आपके गर्लफ्रेंड को पता भी नहीं चलेगा कि आप whatsapp पे ऑनलाइन हो। टिप नंबर फोर, आप किसी को भी फ़ोटो या फिर वीडियो भेजो, यहाँ आप क्लिक करो, गैलरी पे क्लिक करो, कोई भी एक फ़ोटो या फिर वीडियो को सिलेक्ट करो और यहाँ आप इस आइकॉन पे क्लिक करो, वन पे, और सेंड करो। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपने जिसको भी फ़ोटो या वीडियो भेजा है वो खाली एक बार ही उसे देख पाएगा। इसके बाद फिर से वो अगर देखना चाहता है तो वो वहाँ पे उस फ़ोटो या फिर वीडियो को देख नहीं पाएगा। मैं यहाँ दिखा देता हूँ आप लोगों को, जैसे कि ये फाइल है वो, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, इसके बाद ये ओपन हो जाएगा। इवन वो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी नहीं ले पाएगा।
ठीक है, स्क्रीनशॉट भी नहीं ले पाएगा इसका। इसके बाद इसे बैक करता हूँ तो यहाँ पे क्या आ गया, ओपन बोल के लिखा आ गया। मतलब एक बार सीन होने के बाद ये यहाँ से हाइड हो जाता है। टिप नंबर फाइव, अगर आप whatsapp पे फ़ोटोज़, वीडियोस, जीआईएफ डिलीट करना चाहते हैं तो एक एक करके डिलीट करने में आपका बहुत टाइम लग जाएगा। मैं इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ आप लोगों को। आप यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ स्टोरेज एंड डाटा पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ मैनेज स्टोरेज पे क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ से आप सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करके सारे फ़ोटोज़ वीडियोस को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ मैनुअली सिलेक्ट करके भी यहाँ से आप इसे डिलीट कर पाएंगे। यहाँ से बैक जाते हैं। इवन यहाँ आप किसी इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट से शेयर किए गए फ़ोटोज़ वीडियोस को भी डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ से कोई भी एक इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट्स को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप उस और यहाँ से आप उसके साथ शेयर किए गए फ़ोटोज़ या फिर वीडियोस को डिलीट कर पाएंगे। टिप नंबर सिक्स देख लो, ये भी बहुत ही अमेजिंग है। यहाँ आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, इसके बाद सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ एवरीवन पे सिलेक्ट होगा। एवरीवन का मतलब है आपका जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो सभी लोग देख पाएंगे। इसके बाद है माई कॉन्टैक्ट्स। माई कॉन्टैक्ट्स पे सिलेक्ट करते हो तो आपके फ़ोन पे जितने भी नंबर सेव करके रखा है आपने, सिर्फ उन्हीं लोग आपका प्रोफाइल फ़ोटो देख पाएंगे, बाकी अननोन नंबर आपका प्रोफाइल फ़ोटो देख नहीं पाएगा। इसके नीचे है माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जितने भी लोगों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ओके पे क्लिक करोगे। अब क्या होगा, आपने अभी जिस जिस कॉन्टैक्ट्स को यहाँ सिलेक्ट किए हैं वो लोग आपके प्रोफाइल फ़ोटो को देख नहीं पाएगा। इसके बाद है नो बॉडी। नो बॉडी पे सिलेक्ट करते हो तो आपका जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो कोई भी देख नहीं पाएगा। तो आप अपने मुताबिक आपका जो प्रोफाइल फ़ोटो है वो आप किसे दिखाना चाहते हैं या फिर किसको नहीं दिखाना चाहते हैं वो मैनेज कर सकते हैं। टिप नंबर सेवन, अगर आप किसी का भी whatsapp स्टेटस देखते हैं और आप चाहते हैं कि उसको पता ना चले कि आपने उसके स्टेटस देख लिया है, तो मेरे साथ चलो। आप यहाँ आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करो, इसके बाद सेटिंग्स पे क्लिक करो, इसके बाद यहाँ प्राइवेसी पे क्लिक करो और यहाँ आपको रीड रिसिप्ट्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे आप यहाँ से डिजेबल करो। अभी आप किसी का भी whatsapp स्टेटस देख लो, उसको पता नहीं चलेगा कि आपने उसका स्टेटस देख लिया है। लेकिन इसका एक ड्रॉबैक भी है फ्रेंड्स, अगर आप अपने whatsapp पे स्टेटस लगाते हैं और आपका स्टेटस कोई देख लेता है तो आपको भी पता नहीं चलेगा कि किसने आपका whatsapp स्टेटस देखा है। टिप नंबर एट, आपने whatsapp पे किसी कॉन्टैक्ट्स के साथ क्या क्या चैट किया है उसका एक चैट हिस्ट्री निकालना चाहते हैं, मतलब फुल कन्वर्सेशन निकालना चाहते हैं, तो आप यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक कीजिए, इसके बाद सेटिंग्स पे जाइए, इसके बाद यहाँ चैट्स पे क्लिक करिए, इसके बाद यहाँ सबसे नीचे आपको चैट हिस्ट्री दिखाई देगा, इस पर क्लिक करिए, इसके बाद एक्सपोर्ट चैट्स पे क्लिक करिए।
इसके बाद यहाँ से आप किस कॉन्टैक्ट्स का चैट हिस्ट्री निकालना चाहते हैं उसे यहाँ से सिलेक्ट करिए। इसके बाद अगर आपको विदाउट मीडिया चाहिए, मतलब विदाउट मीडिया मतलब आपको फ़ोटो वीडियोस वगैरह नहीं चाहिए, तो यहाँ आप विदाउट मीडिया पे क्लिक करेंगे। और अगर आपको फ़ोटो वीडियोस के साथ चैट हिस्ट्री चाहिए तो यहाँ इंक्लूड मीडिया करेंगे। तो यहाँ मैं विदाउट मीडिया करूँगा क्योंकि मुझे खाली चैट हिस्ट्री देखना है, फ़ोटो वीडियोस नहीं देखना है। और यहाँ आप whatsapp को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ आप किसको ये file सेंड करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करेंगे और सेंड कर देंगे। इसके बाद आप इसे ओपन करके भी देख सकते हैं। उस file को ओपन करके आप देख सकते हैं आपने उसके साथ क्या क्या चैट किया है और कौन सी डेट को किया है और कौन सी टाइम को किया है, वो सारा हिस्ट्री यहाँ पे आप देख सकते हैं। टिप नंबर नाइन, आप अपने whatsapp पे कभी कभार स्टेटस अपलोड करते हैं और वो लो क्वालिटी में अपलोड होता है। बस ये सेटिंग कर लो आप, आपका प्रॉब्लम Solve होगा। यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करिए, इसके बाद सेटिंग्स पे जाइए, इसके बाद स्टोरेज एंड डाटा पे जाइए और इसके बाद यहाँ आपको मीडिया अपलोड क्वालिटी दिखाई देगा। यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे बेस्ट क्वालिटी करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आप जो भी स्टेटस अपलोड करेंगे वो बेस्ट क्वालिटी में अपलोड होगा, जिससे आपका स्टेटस जो है वो बढ़िया दिखाई देगा। टिप नंबर टेन, अगर आप अपने whatsapp नंबर को change करना चाहते हैं और किसी एक नया नंबर वहाँ ऐड करना चाहते हैं whatsapp पे, और वो भी without losing data and chat history, तो ये पॉसिबल है फ्रेंड्स। आप यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, इसके बाद सेटिंग्स पे जाएंगे, इसके बाद यहाँ अकाउंट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ आप चेंज नंबर पे क्लिक करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट करेंगे और यहाँ आप अपना पुराना whatsapp नंबर एंटर करेंगे जिससे आप अभी whatsapp कर रहे हैं, और यहाँ आप नया नंबर टाइप करेंगे जिसमें आप अपने पुराने अकाउंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, और इसके बाद यहाँ नेक्स्ट करेंगे और इसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी सेंड होगा, उस ओटीपी को आप वहाँ एंटर करेंगे और सबमिट करेंगे तो आपका जो फ़ोन नंबर है वो change हो जाएगा। और साथ में अपने पुराने नंबर से जितने भी चैटिंग वगैरह किए हैं, मतलब डाटा वगैरह सेंड किए हैं, रिसीव किए हैं, वो भी सारा वहाँ पे दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, इनमें से कौन सी टिप आपको पसंद आई है वो कमेंट कर देना, और ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलूंगा। Thank you.